Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and civil junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद हूँ कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा, किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर आप सभी लोग काफी अवेयर हैं और उसके संदर्भ में आप सभी लोगों को लगातार हम ZOOLOGY के सेशन को जो है प्रोसीड करते हुए आप तक प्रश्नों की श्रृंखला पहुँचा रहे हैं। आज हम आपको ZOOLOGY और BOTANY दोनों सेगमेंट से जो लोग एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं उनके लिए एक बेहतरीन सा सेशन, जिसे हम लोग ECOLOGY के नाम से जानते हैं, जो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, इस सेशन पर हम सभी लोग चर्चा करेंगे और कॉन्सेप्ट को समझते हुए इनके प्रश्नों को देखने की कोशिश करेंगे। ECOLOGY सेक्शन जो होता है ये एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होता है। यहां से एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछे जाते हैं और उम्मीद करते हैं विद कॉन्सेप्ट जब आप चीजों को प्रोसीड करेंगे तो ये आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी फ्रूटफुल होगा और धीरे-धीरे ये आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्टअप करेगा। जब बात आती है ECOLOGY की तो आप सभी लोगों को समझ में आता है कि इसका एक बेहतरीन सेगमेंट है जिसे हम लोग इकोसिस्टम के नाम से जानते हैं। एक ऐसा सिस्टम जिसमें इंटरेक्शन होता है बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स का। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किसका इंटरेक्शन होता है तो आप सभी लोग बाखूबी जानते हैं कि इसमें बायोटिक कंपोनेंट्स का इंटरेक्शन होता है अबायोटिक कंपोनेंट के साथ। जब हम बात करते हैं इंटरेक्शन ऑफ बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स की, तो उसे हम लोग इकोसिस्टम के नाम से जानते हैं। इकोसिस्टम का नाम आते ही आप सभी लोगों के मन में एक ख्याल आता है कि एक साहब थे, उनका नाम था एजी टैंसले, जिन्होंने इकोसिस्टम टर्म दिया था। उम्मीद करते हैं एजी टैंसले का ये कॉन्सेप्ट आप सभी को क्लियर होगा कि एजी टैंसले ने इकोसिस्टम टर्म दिया था। इकोसिस्टम में जब हम प्रोसीड करते हैं आगे की ओर तो हमें दो इकोसिस्टम के बारे में पता चलता है। एक टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के बारे में पता चलता है जिसमें हम सभी लोग बात करते हैं फॉरेस्ट की, जिसमें हम सभी लोग बात करते हैं डिजर्ट की, जिसमें हम सभी लोग फॉरेस्ट और डिजर्ट को खास करके आप कह सकते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की ओर प्रोसीड करते हैं, आगे बढ़ते हैं।
ऐसे ही हम सभी लोग बात करते हैं अक्वेटिक इकोसिस्टम की, जिसमें हम लोग बात करते हैं ओशियन की, जिसमें हम लोग बात करते हैं सी की, जिसमें हम लोग बात करते हैं कोरल रीफ्स की। कोरल रीफ्स जो होते हैं ये भी इकोसिस्टम की कैटेगरी में आते हैं। दोस्तों सभी लोग टू द पॉइंट चीजों को समझते हुए आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन के माध्यम से इन कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। तो आपके सामने प्रश्नों की श्रृंखला आएगी, उन प्रश्नों को आप बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन करते हुए, आंसर देते हुए आगे बढ़ेंगे। और आज हम आपको क्या होता है नेचुरल इकोसिस्टम और क्या होता है एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम, इन दोनों के बारे में हम सभी लोग चर्चा भी करेंगे। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप ये समझने की कोशिश करें कि नेचुरल इकोसिस्टम क्या होता है, एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम क्या होता है और दोनों के एग्जाम्पल्स क्या होते हैं और दोनों में बायोडायवर्सिटी किसमें ज्यादा होती है, दोनों में न्यूट्रिएंट रिचनेस किसमें ज्यादा होती है, दोनों में प्रोडक्टिविटी किसमें ज्यादा होती है। इन सभी तथ्यों को उजागर करते हुए चलेंगे और आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए चलेंगे। इस सेशन के, इस सेशन के पहले प्रश्न की ओर हम सभी लोग मूव करते हैं और पहला प्रश्न देखे, देखते हैं जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू काफी इंपॉर्टेंट है और हम आशा करते हैं कि आप लोग एक-एक प्रश्न के साथ चार प्रश्नों को रेडी करते हुए चलेंगे। मैच द फॉलोइंग कॉलम का एक प्रश्न है जिसमें कैटालिटिक कन्वर्टर का यूज कैटालिटिक कन्वर्टर में यूज करते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर में यूज करते हैं, स्क्रबर में किया जाता है, पार्टिकुलेट में किसका यूज किया जाता है। एक बार इस क्वेश्चन को पढ़ें और सभी लोग इसका आंसर करने की कोशिश करें। आशा करते हैं कि सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से आंसर आएगा और सभी लोगों को लगभग ये सारे पॉइंट्स याद भी होंगे। बताने की कोशिश करिएगा कैटालिटिक कन्वर्टर में किसका यूज करते हैं, तो उम्मीद करते हैं आप सभी का आंसर आ रहा होगा कार्बन मोनोऑक्साइड का एंड नाइट्रोजन ऑक्साइड का। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर में किसका यूज करते हैं? पार्टिकुलेट मैटर का। स्क्रबर में किसका यूज करते हैं? बताएंगे सल्फर डाइऑक्साइड का। पार्टिकुलेट में किसका यूज करते हैं? एरोसॉल एंड स्मोक का। और इस तरह से आप सभी लोगों का आंसर बन रहा होगा B is the right answer. जी, आप में से लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर बन रहा होगा B is the right answer. जी, ज्यादातर लोगों ने आंसर किया होगा B is the right answer. जी, सभी लोगों को गुड इवनिंग। जी, सभी लोगों को गुड इवनिंग और उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे, सभी लोग शाकुशल होंगे। जी, उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि कैटालिटिक कन्वर्टर में कार्बन मोनोऑक्साइड का यूज करते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर में पार्टिकुलेट मैटर का यूज करते हैं, स्क्रबर में सल्फर डाइऑक्साइड का और पार्टिकुलेट में एरोसॉल एंड स्मोक का जो है यूज करते हैं। और इस तरीके से हम इसमें क्या करते हैं, इनके जो पॉल्यूशन को ज्ञात करते हैं इसके माध्यम से, इनका पॉल्यूशन ज्ञात करते हैं इसके माध्यम से। What is the sustainable use of resources? Sustainable use of resources क्या होता है? What is the sustainable use of resources? Sustainable use of resources क्या होता है? Protected strips of the land that allows organism to migrate from one wild wilderness area to another. आप कहेंगे this is called migration. A law that makes it illegal to do harm to the species that are listed as endangered or threatened. आप कहेंगे it is not. The ability to use natural resources in a way that helps people to protect the ecosystem. Sustainable use of eco resources क्या होता है? The ability to use natural resources in a way that helps people to protect the ecosystem. जो people को protect, जो एबिलिटी देता है यूज नेचुरल रिसोर्सेज के इस तरीके से कि वो लोगों को क्या कर सके, people to protect the ecosystem. Ecosystem को प्रोटेक्ट करते हुए जो नेचुरल रिसोर्सेज को यूज करने की एबिलिटी है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे सस्टेनेबल यूज ऑफ रिसोर्सेज कहते हैं। Study of the methods to help protect biodiversity, it is not. जी, तो आप सभी का आंसर हो जाएगा सस्टेनेबल यूज ऑफ रिसोर्सेज का मतलब क्या होता है, the ability to use resources in a way that helps people protect the ecosystem. Next question है, तीसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोग पढ़ेंगे और सभी लोग इसका करेक्ट आंसर बताएंगे। Many xerophytic plants have thick cuticle on leaf epidermis and sunken stomata. ज्यादातर जीरोफिटिक प्लांट्स जो होते हैं उसमें क्या होता है, उसमें थिक क्यूटिकल पाया जाता है एपिडर्मिस के ऊपर और संकन स्टोमेटा पाया जाता है। उम्मीद करते हैं सभी को लगा होगा दिस इज राइट, डन है। Some xerophytic plants have special photosynthetic pathway CAM that enables their stomata close during day. आप बताएंगे बिल्कुल सही है। ओपंशिया हैज स्पाइंस, ओपंशिया में स्पाइंस होते हैं जो मॉडिफाइड लीव्स होते हैं, फोटोसिंथेटिक फिलोक्लेड कहलाते हैं जो स्टेम का मॉडिफिकेशन होते हैं, बिल्कुल सही है। All adaptations are genetically fixed in all organism, कह रहे हैं कि ये सारे एडॉप्टेशन जेनेटिकली फिक्स्ड होते हैं। All adaptation are not genetically fixed. आपसे पूछा जा रहा है कि सारे एडॉप्टेशन जो होते हैं ये जेनेटिकली फिक्स्ड होते हैं। आप बताएंगे ये सारे एडॉप्टेशन जेनेटिकली फिक्स्ड नहीं होते हैं, ये चौथा गलत है। All adaptations are genetically not fixed, ये जेनेटिकली नॉट फिक्स्ड होते हैं, इसलिए आप सभी लोग बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा 1, 2, 3 एंड 5 is the right answer.
जी one two three and five are the right answer. ये जेनेटिकली फिक्स नहीं होते हैं, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। काफी अच्छा सा प्रश्न था, ये आपसे अलग-अलग क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा जा सकता है, लेकिन आपके कॉन्सेप्ट्स के आगे ये कहीं मैटर नहीं रखता है। एक क्वेश्चन है आपके सामने, ईमानदारी से पढ़िएगा, सटीक आंसर करिएगा। Which of the following pairs of items correctly belongs to the category of organs mentioned against it? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म, which of the following pairs of items correctly belongs to the category of organs mentioned against it? Wings of honeybee and wings of crow are homologous, कहेंगे no sir. Thorn of bougainvillea, thorn of bougainvillea and tendril of cucurbita are analogous organs. Ji analogous organs होते हैं, आप कहेंगे no sir. Nictating membrane and vestigial organ blind spot of human eye, आप कहेंगे नो सर। इसका सही आंसर है नेफ्रीडिया ऑफ अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म का nephridia and Malpighian tubules of cockroach are excretory organ. तो सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि इसका सही आंसर है डी, और लगभग आप में से कई लोग आंसर करेक्ट कर रहे होंगे। D is the right answer. लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा होगा, D is the right answer. जी बताने की कोशिश करिएगा, क्लियर टू ऑल और नॉट? उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का यहां तक का करेक्ट आंसर होगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, life can not originate from inorganic material at present because of. जीवन वर्तमान में अकार्बनिक पदार्थों से उत्पन्न नहीं हो सकता क्योंकि absence of raw material, very low atmospheric temperature, high degree of environmental pollution, very high amount of oxygen in atmosphere. Life can not originate, समझिए, life can not originate from inorganic material. Life inorganic material से ओरिजिनेट नहीं हो सकता एट प्रेजेंट, क्योंकि, बिकॉज, क्योंकि very high amount of oxygen in atmosphere. जब लाइफ की ओरिजिन हुई थी तो ऑक्सीजन ही तो नहीं था, अब ऑक्सीजन है, इसलिए अब जो है लाइफ ओरिजिनेट नहीं हो सकती इनऑर्गेनिक मटेरियल से। क्यों नहीं ओरिजिनेट हो सकती? क्योंकि अब high amount of oxygen present है। जब लाइफ ओरिजिनेट हुई थी तो ऑक्सीजन का अमाउंट नहीं था, लेकिन अब क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि लाइफ जो ऑक्सीजन है उसका अमाउंट बहुत ज्यादा है, जिसके कारण ये नहीं हो सकती। उम्मीद करते हैं very high amount of oxygen in atmosphere.
ऑक्सीजन का एटमॉस्फेयर में बहुत हाई अमाउंट में कंसंट्रेशन है, इसलिए ओरिजिनेट नहीं हो सकती। अच्छा सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर और उम्मीद करते हैं सभी लोग इसका करेक्ट आंसर बताएंगे। म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल कौन सा है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये डायरेक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि इसमें से कौन सा म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है, कौन सा कॉमनसेलिज्म का एग्जाम्पल है, कौन सा पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल है, कौन सा कंपटीशन का एग्जाम्पल है, कौन सा प्रीडेशन का एग्जाम्पल है। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बताने में सक्षम होंगे कि कौन सा किसका एग्जाम्पल है, और आशा करते हैं कि सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा कि म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल कौन सा है, कॉमनसेलिज्म का एग्जाम्पल कौन सा है और पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल कौन सा है। यहां लिखा है टिक्स ऑन डॉग, ये टिक्स जो हैं डॉग पर पाए जाते हैं। This is the example of parasitism, ये पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल है। आर्किड, ओफ्रिस एंड बी, ये तीनों कंपटीशन के एग्जाम्पल हैं। These are the example of competition. Epiphytes on mango, ये प्रीडेशन का एग्जाम्पल है। Epiphytes on mango, it is example of predation, ये प्रीडेशन का एग्जाम्पल है जी। म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है sparrow and aniseed, this is the example of mutualism, mutualism का एग्जाम्पल है। Balanus and Cathamalus is the example of commensalism. उम्मीद करते हैं आपको ये एग्जाम्पल याद रखना है कि टिक्स ऑन डॉग्स पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल है, बालानस एंड कैथामाइलस ये कॉमनसेलिज्म का एग्जाम्पल है, स्पैरो एंड एनीसीड म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है, एपिफाइट ऑन मैंगो ब्रांच ये प्रीडेशन का एग्जाम्पल है, आर्किड ओफ्रिस एंड बी ये कंपटीशन के एग्जाम्पल हैं। इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा सी। ये आपको चाहे जैसे मन से याद रखना है, मुझे लगता है कि आप में इतना सेंस तो जरूर है, आप इसको समझ गए। टिक्स ऑन डॉग्स ये है आपका किसका, प्रीडेशन, पैरासिटिज्म का, और एपिफाइट्स ऑन मैंगो ब्रांच ये है आपका प्रीडेशन का। स्पैरो और सीड का एग्जाम्पल जो है ये है म्यूचुअलिज्म का। ये आपको थोड़ा सा मेहनत करके याद करने की जरूरत है, अगर ये याद हो जाएगा तो आपसे ये गलत नहीं होगा जी। स्पैरो सीड ईटिंग ये एग्जाम्पल है आपका प्रीडेशन का, याद रखेंगे तो काफी महत्व है और एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफी इंपॉर्टेंस भी रखता है, और यहां से एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, अगर गलत हो जाता है तो बहुत अफसोस कि ये जानता हुआ क्वेश्चन, आता हुआ क्वेश्चन कैसे गलत हो गया।
Concept of evolution is an excellent working hypothesis to approach the problem. विकास की अवधारणा किसकी समस्या के समाधान के लिए उत्कृष्ट कार्य परिकल्पना है? कह रहे हैं कि concept of evolution is an excellent working hypothesis to approach the problem of matter, energy and life, environmental condition, prodigality in reproduction या diversity of organism upon earth. आप बताएंगे, ये बताती है diversity of organism upon earth. दोस्तों डाइवर्सिटी की जब बात आती है तो आपसे अगर पूछा जाए कि डाइवर्सिटी आपको ज्यादा कहां देखने को मिलेगी, डाइवर्सिटी आपको ज्यादा कहां देखने को मिलेगी, नेचुरल इकोसिस्टम में या फिर एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम में? एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम में ये आपको डाइवर्सिटी ज्यादा कहां देखने को मिलेगी, एंथ्रोपोजेनिक में या फिर नेचुरल इकोसिस्टम में? बायोडाइवर्सिटी या डाइवर्सिटी ज्यादा कहां देखने को मिलेगी? उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का आंसर आएगा ज्यादा डाइवर्सिटी नेचुरल इकोसिस्टम में देखने को मिलेगी। कहां देखने को मिलेगी? नेचुरल इकोसिस्टम में ज्यादा बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि यहां पर क्या होगा, यहां पर सिचुएशन है कि natural ecosystem not man made, ये मैन मेड नहीं होता है, ये जो है नेचुरली बनता है। और यहां पर हमें डाइवर्सिटी, अगर हम फॉरेस्ट को ले लें तो फॉरेस्ट में डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगी ज्यादा। और अगर हम एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम की बात करते हैं तो ये क्या होता है, ये मैन के इन्वॉल्वमेंट से बनता है। जैसे आपने अपने खेत में जो खेती की, राइस फील्ड है आपका, व्हीट फील्ड है आपका, शुगर केन फील्ड है, ये जो आपके फील्ड हैं, जो खेत हैं, ये आप बताएंगे एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम में आते हैं। और यहां पर बायोडाइवर्सिटी कम होती है, लेकिन यहां पर हाई प्रोडक्टिविटी होती है, जो कि नेचुरल इकोसिस्टम में हाई प्रोडक्टिविटी नहीं होती है। हम बात करेंगे अभी एक पॉइंट्स में अलग-अलग सेपरेट करके हम सभी लोग समझेंगे। तो ये क्वेश्चन काफी अच्छा है। Concept of evolution is an excellent working hypothesis to approach the problem of, आप बताएंगे डाइवर्सिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म अपॉन, ये बात करता है diversity of organism upon earth की। जितने लोग जो है एग्जाम देने वाले हैं मार्च में, वो सभी लोग इसे फोकस करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आप सभी को याद रखना है कि एक्स सी टू स्ट्रेटजी में कौन-कौन आता है, इन सीटू स्ट्रेटजी में कौन-कौन आता है। आप सभी को ये एकदम डिक्टो याद होना चाहिए। जैसे आपसे पूछ लिया एक्स सी टू, एक्स सीटू में कौन-कौन आता है? जूज आते हैं, पॉलन बैंक्स आते हैं, gene bank and tissue culture आता है, बोटेनिकल गार्डन आता है। चूज द करेक्ट ऑप्शन, मतलब ऐसे क्वेश्चन जब आपके सामने आए तो आपसे गलत नहीं होने चाहिए। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोग यहाँ पर देख करके तुरंत बता रहे होंगे, यहाँ पर देख करके आप सभी लोग तुरंत बता रहे होंगे कि अगर सर एक्स सी टू की बात करें तो एक्स सी टू में कौन आता है? जू भी आते हैं, सीड या पॉलन बैंक भी आते हैं, gene bank and tissue culture भी आता है, बोटेनिकल गार्डन भी आते हैं। इनका मनन होना चाहिए। ये जो इकोलॉजी के सेक्शन के प्रश्न हैं, इनका क्वेश्चन होने के बाद इनका मनन होना चाहिए आपके पास। एक बार इसका मनन बहुत जरूरी है 100% एक्यूरेसी को लाने के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। D is the right answer. Next question पर चलते हैं। The process by which water soluble inorganic nutrients go down into the soil horizon and get precipitated as unavailable salts is called as. काफी अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे हैं कि process by which water soluble inorganic nutrients go down into the soil horizon and get precipitated as unavailable salts is called, इसे क्या कहते हैं? This is called leaching. इसे क्या कहते हैं? इसे लीचिंग कहते हैं। मतलब ऐसे इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स जो पानी के साथ क्या होते हैं, वो चले जाते हैं सॉइल हॉरिजन में, और ये प्लांट के लिए इनऑर्गेनिक एंड अनअवेलेबल सॉल्ट्स बन जाते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं लीचिंग। क्या बोलते हैं? लीचिंग बोलते हैं कि जो लौट करके भी कभी नहीं आते, दिस इज कॉल्ड लीचिंग। जी, इसे हम लोग लीचिंग के नाम से जानते हैं। जी, इसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं? इसे हम लोग लीचिंग के नाम से जानते हैं। और उम्मीद करते हैं कि ये पॉइंट आप सभी लोगों का क्लियर होगा कि दिस इज कॉल्ड लीचिंग। इसे हम लोग लीचिंग के नाम से जानते हैं। 10 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कौन आता है, ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कौन आता है, क्लाइमेटिक फैक्टर्स में कौन आते हैं, इडेफिक फैक्टर्स में कौन आते हैं। मुझे याद है और आप लोगों को भी पता होगा कि अगर आपसे पूछा जाता है इडेफिक फैक्टर में कौन आता है तो आप बताते हैं सॉइल वाला मैटर सर, सॉइल आता है, पीएच आता है, मिनरल्स आता है। मतलब इडेफिक फैक्टर में। क्लाइमेटिक फैक्टर्स में कौन आते हैं? लाइट आता है, टेम्परेचर आता है, ह्यूमिडिटी आता है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कौन आते हैं? प्रोटीन आता है, कार्बोहाइड्रेट आता है, लिपिड आता है, न्यूक्लिक एसिड आता है। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कौन आता है? Carbon, nitrogen, oxygen and water. और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर लग गया होगा। जी, विवेक कुमार जी, राजकुमार जी, मनोज कुमार जी, सुबोध कुमार जी, पंकज कुमार जी, प्रतिमा उपाध्याय जी, जी जितेंद्र यादव जी, सुमित्रा या, सुमित्रा मुर्मू जी, सोनम राजपूत जी, निकिता जी, मंजू कुमारी जी, समीना शेख जी, राजीव कुमार जी, जी सभी लोगों को गुड इवनिंग और उम्मीद करते हैं सभी लोग करेक्ट आंसर भी रहे होंगे। जी करेक्ट आंसर आया सबका? जी आया। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कौन आता है? कार्बन आता है, नाइट्रोजन आता है, ऑक्सीजन आता है। ऑर्गेनिक में कौन आता है? Protein, carbohydrate, lipids, nucleic acid. Climatic में कौन आता है? Light, temperature, humidity. Edaphic factor में कौन आता है? Soil, pH and minerals. उम्मीद करते हैं इस आधार पे आपका आंसर हो गया होगा 4312। सभी का करेक्ट आंसर आया होगा। B is the right answer. Next question है 11 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। In many species of fireflies, males flash to attract female. Each species has different flashing pattern. This probably an example of, ये किसका एग्जाम्पल होता है? इकोलॉजिकल आइसोलेशन का, प्री मेटिंग आइसोलेशन का, जियोग्राफिकल आइसोलेशन का, पोस्ट मेटिंग आइसोलेशन का। ये किसका एग्जाम्पल होता है? जुगनू की प्रजातियों में नर मादा को आकर्षित करने के लिए चमकते हैं। प्रत्येक प्रगति के अलग-अलग चमकती पैटर्न होते हैं। ये शायद इसका उदाहरण है प्री मेटिंग आइसोलेशन का। जी ये किसके उदाहरण हैं? ये प्री मेटिंग आइसोलेशन के उदाहरण हैं। और आशा करते हैं कि नया क्वेश्चन आपके लिए अच्छा रहा होगा और आप सभी को समझ में भी आया कि ये प्री मेटिंग आइसोलेशन को बताते हैं। किसको बताते हैं? ये प्री मेटिंग आइसोलेशन को बताते हैं। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का आंसर होगा। ये प्री मेटिंग आइसोलेशन को बताते हैं। किसको बताते हैं? प्री मेटिंग आइसोलेशन को बताते हैं। जी आपके लिए एक अच्छा सा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न है। Which is the correct Aristotle ladders of nature? Aristotle के लैडर ऑफ नेचर के लिए कौन सा करेक्ट है? एरिस्टोटल साहब ने कौन सा नेचर बताया था? एरिस्टोटल साहब ने किस तरीके से बताया था कि पहले कौन सा प्लांट आया, पहले कौन सा मैटर आया, कैसे किस तरीके से Aristotle ladders of nature, nature के बारे में एरिस्टोटल ने जो अपना लैडर डेवलप किया था जी, जो ECOLOGY है ना, इस ECOLOGY को I card chapter कहते हैं। I card chapter. इस ECOLOGY को समझने के लिए आप सभी को I card chapter पर आना पड़ता है। I card chapter ये कहलाता है। ये I card chapter जो है ये 3 पेज की डिमांड करता है, 3 पेज।
थ्री पेजेस में इसको कवर करना होता है। I card chapter है और I card chapter में थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है। जैसे एरिस्टोटल ने अपना लैडर डेवलप किया था कि नेचर को समझने के लिए उन्होंने सबसे पहले कहा कि इनएनिमेट मैटर होते हैं जिनका कोई मतलब आप कह सकते हैं कि कोई मतलब खास रोल नहीं होता है, इनएनिमेट मैटर होते हैं। इनएनिमेट मैटर पर लोअर प्लांट्स जो होते हैं वो ग्रो किए और लोअर प्लांट के बाद वहीं पर हायर प्लांट्स का फॉर्मेशन हुआ। उसके बाद वहीं पर जूफाइटा आए, मतलब ऐसे प्लांट आए जो इंसेक्ट को खाना पसंद करते थे, जूफाइटा आए। इनकी सोच क्या थी? इनकी सोच थी कि पहले इनएनिमेट मैटर था, उस मैटर पर लोअर प्लांट ग्रो किए, लोअर प्लांट के बाद हायर प्लांट्स आए, उसके बाद जूफाइटा आया, उसके बाद इंटोमा आया, एंटोमा जो इंसेक्ट को इंसेक्ट ईटिंग होता था, फिर आस्ट्रैकोडर्मा आया, फिर मालाकोस्ट्राका आया, फिर आपका आया मलेशिया, फिर आए फिश, फिर आए सिटेसिया, फिर आया ओविपेरस क्वाड्रुपेट्स, फिर आए बर्ड्स, फिर आए विविपेरस क्वाड्रुपेट्स, फिर आए ह्यूमंस। आप समझने की कोशिश करिएगा, ये था Aristotle ladder of nature. Aristotle ladder of nature में इन्होंने किसकी बात की? इन्होंने बात की पहले इनएनिमेट मैटर आएगा, उस पर लोअर प्लांट्स, फिर हायर प्लांट्स, फिर जूफाइटा, फिर एंटोमा आएगा, फिर आस्ट्राइकोडर्मा, फिर मालाकोस्ट्रा, मालाकोस्ट्राका, फिर मालासिया, फिर उसके बाद फिश, फिर सिटेशिया, फिर ओविपेरस क्वाड्रिपेट्स, फिर बर्ड्स, फिर विविपेरस क्वाड्रिपेट्स, फिर ह्यूमंस। आपको ये बात जानते रहना है कि जी Z E O M M, Z E, Z E O M M, बस इतना याद रखना है। जेड का मतलब जूफाइटा, ई का मतलब इंटोमा, ओ का मतलब आस्ट्रैकोडर्मा, एम का मतलब मालाकोस्ट्राका, एम का मतलब मालासिया। ये अगर क्रम याद रहेगा तो आप आसानी से आंसर कर पाएंगे। जी Z E O M M, ये एरिस्टोटल लैडर का जो एरिस्टोटल लैडर्स ऑफ नेचर है, इसका आप क्रम तो ये वाला तो आपको याद ही रहेगा, इनएनिमेट मैटर आएगा, लोअर प्लांट्स आएगा, हायर प्लांट्स आएगा, फिर जेड आएगा, जेड मतलब जूफाइटा आएगा, फिर ई आएगा मतलब एंटोमा आएगा, फिर ओ आएगा मतलब आस्ट्रोका, आस्ट्राकोडर्मा आएगा, फिर उसके बाद आपको याद रखना है कि माला कॉस्ट्राका आएगा, फिर मलेशिया आएगा, फिर फिश, उसके बाद सिटेसिया आएगा, ओविपेरस क्वाड्रुपेट्स आएंगे, पहले अंडे देने वाले आएंगे, फिर उसके बाद बर्ड्स आएंगे, फिर विविपेरस क्वाड्रुपेट्स आएंगे बच्चे देने वाले, फिर ह्यूमंस आएंगे। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन अब दोबारा आपके सामने आएगा तो आपसे कभी भी गलत नहीं होगा।
<laughs> सुबोध कुमार यादव जी, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो मुझे लगता है कि अब कभी भी आपसे ये गलत नहीं होगा। और ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं वो एग्जामिनेशन में कभी-कभी पूछ करके मेरिट की ऐसी की तैसी कर देते हैं। इसलिए आप इस क्वेश्चन को एरिस्टोटल लैडर्स ऑफ नेचर, मान लीजिए आने वाले फ्यूचर में आप जो है टीचर के बाद प्रिंसिपल की पोस्ट पर पहुँचे और प्रिंसिपल की पोस्ट पर पहुँचने के बाद जब आपके अंदर ये सिचुएशन आएगी तो आज से आप सभी लोग जितने लोग क्लास में प्रेजेंट हैं इनको सभी को एरिस्टोटल लैडर्स ऑफ नेचर याद होना चाहिए। पक्का वादा है, याद रहेगा या नहीं? अगर आपसे पूछा जाए एरिस्टोटल लैडर्स ऑफ नेचर याद है या नहीं, तो आप बताएँगे यस सर याद रहेगा, प्रॉमिस है, पक्का प्रॉमिस है। और जिनको जिनको याद हो जाएगा वो लोग बिना देखे यूट्यूब की ये क्लास पर आज से लेकर कल तक में एरिस्टोटल लैडर्स ऑफ नेचर को कमेंट जरूर करेंगे कि sir Aristotle ladders of nature में शुरुआत होती है इन एनिमेट से और इसका एंड होता है जाकर के ह्यूमंस पर, और बीच की चीजों को भरेंगे और लिखेंगे लोअर प्लांट्स, हायर प्लांट्स और जूफाइटा को शॉर्ट में लिख सकते हैं, जेड ई लिख सकते हैं, ओ लिख सकते हैं, एम एम लिख सकते हैं, और उसके बाद आ जाएँगे ओवीपेरस क्वाड्रिपेट्स पे आ जाएँगे, बताएँगे फिश होते हैं, फिर आज ओवरी पे ओवीपेरस क्वाड्रिपेट्स पर आ जाएँगे, फिर आगे बढ़ेंगे तो बर्ड्स की ओर आएँगे, फिर क्वाड्रिपेट्स विविपेरस पर आएँगे, फिर उसके बाद ह्यूमंस लिखेंगे और ये पूरा कंप्लीट करके एक चार्ट के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं सभी लोग बताने की कोशिश करेंगे। ये आपको फॉरेस्ट दिख रहा है और ये फॉरेस्ट किसके बारे में बताता है? ये फॉरेस्ट आपको बताता है इसके नेचर के बारे में। उम्मीद करते हैं यहाँ तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। डन, आगे चलते हैं। Consider the following statements, consider the following statement, निम्न स्टेटमेंट्स को कंसीडर करें और सही आंसर बताएँ। जी सही आंसर बताएँ, क्लियर जी। प्रतिमा उपाध्याय जी हो जाएगा, जेड ई ओ एम एम याद रहेगा जी। उसके बाद फिर आपको पता है फिश और सिटेसिया को ऐड करेंगे, फिर आएँगे आप क्वाड्रिपेट्स पर। ये अगला क्वेश्चन है, देखिए, consider the following statement, producer are also called transducer. Producer को ट्रांसड्यूसर भी कहा जाता है। क्यों भाई? प्रोड्यूसर को ट्रांसड्यूसर भी कहा जाता है। आप कहेंगे yes sir, producers are called transducers because they are able to change radiant energy into chemical form. ये क्या करते हैं? ये रेडिएंट एनर्जी को केमिकल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं? ट्रांसड्यूसर कहते हैं। Consumers are animals which feed on other organisms are their parts.
कंज्यूमर्स जो होते हैं वो एनिमल्स होते हैं, which feed on other organisms, जो दूसरे ऑर्गेनिज्म पर खा-, दू-, दूसरे ऑर्गेनिज्म को खाते हैं। आप बताएँगे सर ये भी बात सही है। Decomposers are saprophos, sap, sap, saprotrophs which feed on dead bodies of organism. आप बताएँगे सर जी ये भी बात सही है। Which statements are correct? आप बताएँगे 1, 2 एंड 3, तीनों are correct. So this is the right answer. इसका सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these. ये तीनों क्या हैं? ये तीनों करेक्ट हैं। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां, सभी लोगों की यहां तक की बातें clear. Building of biomass और storage of energy by green plants in a unit time and area is called. अच्छा क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। अच्छा सा क्वेश्चन है और मुझे यकीन है कि आप सभी लोग इस क्वेश्चन से आगे गए हैं। Building of biomass, storage of energy by green plants in unit time and area is called net primary productivity. इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के नाम से जानते हैं। It is known as net primary productivity. इसे हम सभी लोग नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के नाम से जानते हैं। मैच द फॉलोइंग, आप सभी लोग इसका नाम सुनते ही जान जाते हैं कि अगर आपसे बात होती है हॉट स्पॉट्स की, किसकी बात होती है? हॉट स्पॉट्स की, तो आप लोग समझ जाते हैं। प्रोटेक्टेड एरिया की तो आप लोग समझ जाते हैं। नेशनल पार्क की तो आपको डेफिनेशन बतानी है। यहां पर क्या करना है? यहां पर आपको डेफिनेशन बतानी है। Areas maintained by government for the betterment of wild life. वो एरियाज जो government betterment of wild life के लिए मेंटेन करती है, गवर्नमेंट जिसको मेंटेन करती है, this is called national park. इसे हम लोग क्या बोलते हैं? नेशनल पार्क बोलते हैं। Areas of high endemism and high level of species richness कहां देखने को मिलता है? आप सभी लोग बताएँगे सर, ये एरियाज ऑफ हाई विल्डनेस और हाई रिचनेस कहां देखने को मिलता है? हॉट स्पॉट पर देखने को मिलता है। आप सभी का आंसर होना चाहिए हॉट स्पॉट। हॉट स्पॉट क्या होते हैं? जहां पर स्पीसीज रिचनेस देखने को मिलती है, जहां पर एंडेमिज्म देखने को मिलता है, that is called hot spot. और उम्मीद करते हैं याद रहेगा आप लोगों को। प्रोटेक्टेड एरियाज क्या होते हैं? Biogeographical areas where biological diversity along with natural and cultural resources is protected, maintained and managed. This is called protected areas. मतलब ए का 2, बी का 3, सी का 1। ए का 2, बी का 3, सी का 1। C is the right answer. आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा सी। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। जी निकिता गुप्ता जी, कोमल भार्गवा जी, समीना शेख जी, रीना सिंह जी, सुमित्रा मुर्मू जी, त्रिशा यादव जी, संजीव सिंह जी, सुनील विश्वकर्मा जी, अनुपूर्णा सिंह जी, रीना सिंह जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। सर हॉट स्पॉट क्या होते हैं? जहां पर स्पेसीज रिचनेस होती है और जो गवर्नमेंट द्वारा बेटरमेंट के लिए क्या किए जाते हैं, जिनको मेंटेन किया जाता है, that is called national park. Which statement represent the harmful effect of depletion of earth, depletion of earth ozone layer? अगर कह रहे हैं कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है, बताने की कोशिश करिएगा। Which statement represent the harmful effect of depletion of earth ozone layer? The average temperature of earth surface will increase gradually. The oxygen content of the atmosphere will decrease. Increased amount of ultraviolet radiation will reach earth surface. Sea levels will rise as the polar ice caps will gradually melt. आप सभी का आंसर आया होगा। ओजोन डिप्लीशन से क्या होगा? अल्ट्रावायलेट का रेडिएशन अर्थ सरफेस पर बढ़ जाएगा। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। C is the right answer. ये क्वेश्चन इतने पास का हो गया है आप लोगों के कि अगर ये सिर्फ नाम दिख जाता है तो आप सभी लोग इसका आंसर कर लेते हैं। ओजोन डिप्लीशन, ओजोन डिप्लीशन आते ही आप सभी के अंदर कुछ बातें याद आती हैं। ओजोन डिप्लीशन, सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, अगर ऐसा होगा तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, और अगर इसकी थिकनेस नापनी हो तो डॉब्सन यूनिट, अगर इसका कलर देखना हो तो ब्लू कलर, और अगर इसको और आगे देखना हो कि किसमें प्रेजेंट है तो स्ट्रेटोस्फीयर। ये सारे पॉइंट्स आप सभी को उम्मीद करते हैं। अगर डिप्लीशन कहां देखा गया था, अंटार्कटिका। ये सारी बातें आप इनका नाम सुनते ही आप लोग बेहतरीन तरीके से करने लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। बताने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। टेल मी फास्ट जी, बताने की कोशिश करिएगा। Done to all और not ji. Select the true statement, इसमें ट्रू स्टेटमेंट बताना है। Gross primary productivity is equal to the net primary productivity minus respiration. Net primary productivity is equal to gross primary productivity minus respiration. Flow of energy in an ecosystem is unidirectional. आप बताएंगे ये तीसरा तो 100% सही। Flow of energy in an ecosystem is unidirectional, ये क्या होता है? ये यूनिडायरेक्शनल होता है। तीसरा सही है। Gross primary productivity is equal to net primary productivity minus respiration. आप कहेंगे no sir, net primary productivity is, net primary productivity is equal to gross primary productivity minus respiration.
ये आपका नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को बताता है, ना कि ग्रास प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को बताता है। ये वाला इक्वेशन सही है और ये equation GPP equal to NPP minus respiration, ये गलत है। आज ही से कर लीजिएगा कि ये क्या है, ये गलत है। Select the true statement. Net primary productivity equal to होता है gross primary productivity minus respiration. इस आधार पर आपका टू और थ्री आंसर करेक्ट। और सभी को यहीं पर इसको क्लियर कर लेना है, आगे के लिए नहीं छोड़ना है। ये आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है कि GPP minus respiration equal to NPP, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, नेवर बी फॉरगेटेड, कभी भी भूलिएगा नहीं। Two geographical region separated by high mountain ranges are, कह रहे हैं कि दो जियोग्राफिकल रीजन हैं, two geographical region separated by high mountain ranges are, अगर ये हाई माउंटेन रेंजेस से सेपरेट किए गए हैं तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं पैली आर्कटिक एंड ओरिएंटल। क्या बोलते हैं? पैली आर्कटिक एंड ओरिएंटल। क्या बोलते हैं? या नी आर्कटिक एंड पैली आर्कटिक। बताने की कोशिश करिएगा, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। इसे बोलते हैं OP, oriental, oriental and Palaearctic. इसे हम लोग बोलते हैं पैलियार्कटिक एंड ओरिएंटल। याद रहना चाहिए कि दो जू जियोग्राफिकल रीजन को अगर सेपरेट किया जाता है हाई माउंटेन रेंजेस से, तो उन दोनों रेंजेस को क्या कहा गया? उन दोनों को पैली आर्कटिक और उन्हें ओरिएंटल कहा गया। क्या कहा गया? पैली आर्कटिक और ओरिएंटल कहा गया। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का यह पॉइंट क्लियर होना चाहिए। चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, यहां से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। Productivity is expressed in gram minus two year minus one. Ji, productivity is expressed, आप बताएंगे yes sir, kilo calorie M minus two, बिल्कुल सही है, इससे एक्सप्रेस्ड किया जाता है। The amount of biomass or organic matter produced per unit area over a time period in plants during photosynthesis is called primary production. जब आपसे बात हो जाए फोटोसिंथेसिस की तो आप समझ जाइएगा ये किसकी बात हो रही है, ये प्राइमरी प्रोडक्शन की बात हो रही है। The amount of biomass or organic matter produced per unit area over a time period in plants during photosynthesis is called primary production. Primary production is expressed in term of weight, बिल्कुल सही है। तो आप बताएंगे ये इन टर्म ऑफ वेट क्या होता है, ये प्रदर्शित भी किया जाता है, इसलिए ये तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं।
आप अपने लिए इनको समझने के लिए आपको सबसे पहले समझना है कि प्रोडक्टिविटी को जो है वो एक्सप्रेस किया जाता है gram minus two year minus one में या kilo calorie minus two year minus one में। ये पॉइंट याद रखना है, नेवर बी फॉरगेटेड। और अमाउंट ऑफ बायोमास जो फोटोसिंथेसिस के कारण पर यूनिट टाइम इंक्रीज करता है, that is called primary production, never be forgetted. Primary production को एक्सप्रेस करते हैं वेट में या एनर्जी में इसको एक्सप्रेस, एक्सप्रेस किया जाता है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है जिससे कोई मिस्टेक ना होने पाए। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है। कभी भी इस स्टेटमेंट में थोड़ा भी चेंजेस हो तो आप उसे आसानी से आंसर के फॉर्म में पकड़ सकते हैं। एक आसान सा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, आशा करते हैं कि सभी लोग इसका करेक्ट आंसर देंगे। एक आसान सा क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर जी। निकिता गुप्ता जी, माधुरी पीजीटी जी, राजकुमार जी, सा, साधमा खान जी, सुनील विश्वकर्मा जी, कुमकुम दुबे जी, राजकुमार सिंह जी, बताने की कोशिश करिएगा जी। मनोज कुमार जी, मंजू कुमारी जी, खुशी वर्मा जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का यहां तक का पॉइंट क्लियर। श्रद्धा मिश्रा जी, राजीव कुमार जी, डन जी। ये प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर। In situ conservation means conservation of organism in their natural habitat. आप बताएंगे यस सर, इन सीटू का मतलब होता है उनके नेचुरल हैबिटेट पर उनका क्या होता है, कंजर्वेशन होता है, मतलब उनकी जगह है और उनकी जगह को कवर कर दिया जाता है। Zoo is an in situ conserve area. Zoo, zoo, zoo जो होता है ये एक इन सीटू कंजर्व एरिया है। आप कहेंगे नहीं सर, जू को तो हम लोग जानते हैं एक्स सीटू है। क्या है? Ex situ. अगर आपको भी याद आया होगा तो आप सभी लोगों ने आंसर किया होगा C, assertion is correct but reason is incorrect. आसान सा क्वेश्चन था, अब इससे आसान प्रश्न नहीं हो सकता। साक्षी भारती जी कैसे गड़बड़ हो गया? जू जो है वो एक्स सीटू है जी, इसमें ए करेक्ट है और जो आपका जो है रीजन है वो गलत है, तो आपका सही आंसर होना चाहिए C is the right answer. और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आया होगा। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आपकी अपनी संस्था the bio and civil junctions में टारगेट 24 बैच चल रहा है, जिसमें हमने शुरुआत की है लोअर बॉटनी में फंजाई सेक्शन फिनिश होने वाला है। अब हम लोग ब्रायोफाइट की ओर मूव करने वाले हैं और नॉन कॉर्डेट में हम सभी लोगों ने शुरू किया है। आज लीच को पढ़ा है और लीच को फिनिश किया है, और लीच को फिनिश करने के बाद कल की क्लास में हम सभी लोग पढ़ने वाले हैं आर्थ्रोपोडा के बारे में। तो आप में से जो लोग आज क्लास, क्लास में एडमिशन की प्रक्रिया पूरी किए हैं, कल आर्थ्रोपोडा से साथ में पढ़ेंगे। और जो लोग जो है कल एडमिशन की प्रक्रिया पूरी किए हैं वो सभी लोग एनिलिडा का पूरा टॉपिक रिवाइज कर लेंगे, जिससे आर्थ्रोपोडा और एनिलिडा आपका दोनों का कंफर्म होता हुआ चलता रहे। और आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं, जिनका एमएससी चल रहा है, बीएड फाइनल ईयर चल रहा है, वो सब क्लास से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें और ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया पूरा करें और आने वाले फर्दर एग्जामिनेशन के लिए तैयार रहें। नेक्स्ट अच्छा सा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। Which of the following is correctly matched? Alpha diversity, beta diversity, genetic diversity और स्पीसीज डाइवर्सिटी। आपके सामने चार डाइवर्सिटी की बात हुई है। Alpha diversity, genetic diversity, beta diversity, species diversity. और आपके सामने पॉइंट्स लिखा है number of species in a given habitat, मतलब एक गिवन हैबिटेट है उसमें जो नंबर ऑफ स्पीसीज हैं उन्हें हम लोग अल्फा डाइवर्सिटी कहते हैं। आप कहेंगे बिल्कुल सही जी। और इस जो होल रीजन पर डाइवर्सिटी देखने को मिलती है उसे गामा डाइवर्सिटी कहते हैं। होल रीजन पर जो देखने को मिलती है, देखिए यहाँ लिखा है ना, diversity of the habitat in the whole region, it is beta diversity, not this is gamma diversity. Number of species in given habitat is called alpha diversity, this is the correct. Genetic diversity, जो वेरिएशन देखने को मिलता है जीन में, this is called genetic diversity. Production of species richness and evenness is called species diversity. इसका मतलब 1, 2 and 4 are correct answer. इसका 3 गलत है, 1, 2, 4 इसका करेक्ट आंसर है। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। 1, 4, 3 is the right answer. Alpha diversity ji, alpha diversity correct है, जेनेटिक डाइवर्सिटी करेक्ट है, बीटा डाइवर्सिटी इसका गलत आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 आपकी स्क्रीन पर। Diversity observe in the entire geographical area is called gamma diversity. कह रहे हैं कि diversity observe in the entire geographical area is called gamma diversity. इसे हम लोग गामा डाइवर्सिटी के नाम से जानते हैं। Biodiversity decreases from high altitude to low altitude. जब हम हाई अल्टीट्यूड से लो अल्टीट्यूड आते हैं तो गामा डाइवर्सिटी दोस्तों इंक्रीज करती है, ना कि डिक्रीज करती है। तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। ये हाई अल्टीट्यूड से जब लो अल्टीट्यूड पर आते हैं तो बायोडाइवर्सिटी हमेशा क्या करती है, इंक्रीज करती है।
और जो डाइवर्सिटी है इंटायर जियोग्राफिकल एरिया की, उसे हम लोग क्या कहते हैं, गामा डाइवर्सिटी के नाम से जानते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जी, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C is the right answer. Assertion is correct but reason is incorrect. इसका असर्शन क्या है, इसका असर्शन करेक्ट है जबकि रीजन इसका क्या है, इनकरेक्ट। जी, पॉपुलेशन एंड ऑर्गेनिज्म के चैप्टर में ये टॉपिक हमने अच्छे से कराया है। नेचुरल इकोसिस्टम कौन होता है, नेचुरल इकोसिस्टम कौन बनाता है, तो आप सभी लोग जानते हैं। डीकंपोजर कौन बनाता है, आप सभी लोग जानते हैं। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कौन बनाता है, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, उम्मीद करते हैं आप सभी लोग जानते हैं। बताने की कोशिश करिएगा। नेचुरल इकोसिस्टम की बात करते हैं तो आप बताते हैं नेचुरल इकोसिस्टम में फॉरेस्ट आता है, नेचुरल इकोसिस्टम में कोरल रीफ आता है, डिजर्ट आता है, ओशियन आता है। डीकंपोजर में कौन आता है, बैक्टीरिया आता है। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कौन देता है, आप बताएँगे प्रोड्यूसर देता है। सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी कौन देता है, कंज्यूमर देता है। इट कैन बी डी का टू, ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन, डी का two. C is the right answer. सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, C is the right answer. लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा है, C is the right answer. Next question, question number 24 आपकी स्क्रीन पर। Amphibians have evolved from fishes. Amphibians की ओरिजिन फिशेस से हुई है। Archaeopteryx is a fossil linking fishes and amphibians. बताने की कोशिश करिएगा इसका कौन सा आंसर करेक्ट है। 24, आशा है कि आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। 24 का कौन सा आंसर करेक्ट है जी? 24 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Amphibians have evolved from fishes. Amphibians fishes से इवॉल्व हुए हैं जी। कैसे इवॉल्व हुए हैं तो आप बताएँगे पहले इवॉल्व हुआ है कौन, तो आप बताएँगे फिश, फिर रेप्टाइल्स, फिर एम्फीबियंस, एम्फीबियंस, फिर बर्ड्स, फिर मैमल्स। आप कहेंगे सर ये जो लिखा है ये गलत, ये जो लिखा है कि पहले फिश आए हैं, फिर रेप्टाइल्स आए हैं, फिर एम्फीबियंस आए हैं, फिर बर्ड्स आए हैं, फिर मैमल्स आए हैं। जी, पहले फिश आया है, फिश, उसके बाद कौन आया, उसके बाद एम्फीबियंस आए, एम्फीबियंस, फिर रेप्टाइल्स आए, ऐसे ये सही है, फिर बर्ड्स आए हैं, फिर मैमल्स आए। जी ये देखिए फिश आए हैं, एम्फीबियन आए हैं, रेप्टाइल्स आए हैं, फिर बर्ड्स आए हैं, फिर मैमल्स आए हैं। तो जो एम्फीबियंस की ओरिजिन हुई है वो कहां से हुई है? जी, एम्फीबियन की ओरिजिन कहां से हुई है? तो आप बताएंगे एम्फीबियन की ओरिजिन फिश से हुई है। फिश आया है, एम्फीबियंस आया है, रेप्टाइल्स आया है, बर्ड्स आया है। तो फिश की ओरिजिन कहां से हुई है? Amphibians have evolved from fishes. Amphibians जो हैं ये फिशेस से इवॉल्व हुए हैं। आप बताएंगे amphibians evolve from fishes, fish से ही एम्फीबियन की ओरिजिन हुई है, ये सही है। Archaeopteryx is a fossil linking fishes and amphibians. ये फिशेस और एम्फीबियंस को कंबाइन करता है, तो आप बताएंगे नहीं, आर्कियोप्टेरिक्स एक फॉसिल है जो किसको कंबाइन करता है? रेप्टाइल्स को बर्ड से कंबाइन करता है। तो आप बताएंगे इसका A is true statement but R is false. आसान से शब्दों में आप सभी को लगभग यही याद रहता है और इसी चक्कर में ये क्या होता है, गलत हो जाता है। इसी चक्कर में ये क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। जी, C is the right answer. Clear? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों को क्लियर। डन टू ऑल। जी, असर्शन करेक्ट है, रीजन इनकरेक्ट है और इसका सही आंसर हो जाएगा सी। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। 25, रिगार्डिंग 10% लॉ, अगर हम लोग 10% लॉ की बात करें, रिगार्डिंग 10% लॉ, अगर हम लोग 10% लॉ की बात करें जी, this law was put forward by Lindeman in 1942। इस लॉ को लिंडमैन ने फॉरवर्ड किया था, इस लॉ के बारे में बताया था 1942 में, बिल्कुल सही बात। According to this law, during the transfer to transfer of form energy from one trophic level to other, only about 10% is stored at higher trophic level and the remaining 90% is lost in respiration, decomposition and waste in the form of heat. Which statement given above are correct? इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो आप बताएंगे सर इसमें दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। इसे दिया था लिंडमैन ने 1942 में और इसमें 10% जो होती है स्टोर्ड होती है और 90% जो होती है वो लास्ट होती है। 10% स्टोर्ड होती है और 90% एनर्जी लॉस्ट होती है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C. C is the right answer. और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा सी।
Which of the following sets are vestigial character in the man? Man में वेस्टिजियल कैरेक्टर्स में कौन-कौन आता है? Which of the following sets are vestigial structure in man? कौन-कौन सा है जो मैन में वेस्टिजियल ऑर्गन के फॉर्म में आता है? Hair, olecranon process, coccyx and vermiform appendix, wisdom tooth, mammary glands, coccyx and patella, coccyx, nictitating membrane, appendix and ear muscles, hair, ear muscles, patella and atlas. तो आप बताएँगे सर ये पटेला नहीं आता है इसलिए ये सभी गए जी, और इसमें ओलेक्रान प्रोसेस नहीं आता है इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा कॉकिक्स होता है, निक्टेटिंग मेम्ब्रेन्स होते हैं, अपेंडिक्स होता है, ईयर मसल्स होते हैं। ये क्या है? ये आपके वेस्टिजियल स्ट्रक्चर हैं मैन के। मैन के वेस्टिजियल स्ट्रक्चर में ये आपका ग्रुप आता है और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। C is the right answer ji, C is the right answer. Next question 27 आपकी स्क्रीन पर, 27 आपकी स्क्रीन पर। What are the correct explanation about higher diversity in tropical areas in comparison to temperate areas? What are the correct explanation? क्या करेक्ट एक्सप्लेनेशन है about higher diversity in tropical areas in comparison to the temperate areas? There are no favorable season in tropics. यहां पर कोई फेवरेबल सीजन नहीं है। Less solar energy is available in tropics. Tropics पर लेस सोलर एनर्जी अवेलेबल है। Rate of extinction is low in tropic. Rate of extinction यहां पर लो है। Choose the correct answer. Tropical areas का कंपैरिजन करने हैं। What are the correct explanation about higher diversity in tropical areas? Tropical areas में हायर डाइवर्सिटी होते हैं, उसकी वजह क्या-क्या है? जी उम्मीद करते हैं कि लगभग आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। क्या आंसर कर रहे हैं भाई? जी <coughs> कुछ लोगों का बी आंसर आ रहा है, tropical areas ji are less seasonal, extinction rate less, disturb area more productive. बिल्कुल सही है जी, बिल्कुल सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो आप बताएँगे sir there is no favourable season, यहां पर कोई फेवरेबल सीजन नहीं होता ट्रॉपिक्स में। आप बताएँगे कि ट्रॉपिक्स में there is no favourable season, less solar energy is available in tropics, rate of extinction is low in tropics. Ji Tropic areas in comparison to the temperate areas, दोनों का आपके साथ कॉम्बिनेशन हमने कराया है जी, दोनों का कॉम्बिनेशन हमने आपके साथ कराया है। आप एक बार इसे देखने की कोशिश करेंगे तो आपको आंसर क्लियर मिलेगा कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ए जी, ए और 1 और 3। Less solar energy is available in tropic, ऐसा नहीं है। रेट ऑफ एक्सटेंशन स्लो है और no favourable season in tropics ji. Choose the correct option, comparison करना है और चूज द करेक्ट ऑप्शन बताना है जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर होनी चाहिए। 28, food chain refers to, food chain क्या बताती है? Number of humans forming a chain for food, animals gathered near a source of food, transfer of energy from producer to consumer. क्या बताती है दोस्तों? आप बताएंगे transfer of energy from producer to consumer की बात करती है। किसकी बात करती है? Transfer of energy from producer to consumer, producer से कंज्यूमर की बात करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चिपको मूवमेंट। चिपको मूवमेंट के बारे में आप सभी लोग क्या जानते हैं, इस तथ्य को पढ़ें और बताने की कोशिश करें। Chipko movement, it is movement initially meant for protecting trees but now meant for preservation of environment including habitat and wildlife. बिल्कुल सही है। Chipko movement was started in Garhwal Himalayas in 1974 by Shri Sundarlal Bahuguna to prevent cutting down of trees. आप बताएंगे सर ये भी बिल्कुल करेक्ट है। Local women hugged trees to prevent their cutting by the contractor. Which of the statement given above are correct? इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो नीचे लिखा है और करेक्ट है? उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है कि हम सभी लोग बखूबी जानते हैं कि ये मूवमेंट जो है इसमें तीनों बातें सही लिखी, इसमें तीनों बातें 1, 2 एंड 3 आर करेक्ट। तो आप बताएंगे चिपको मूवमेंट के संदर्भ में ये तीनों बातें करेक्ट हैं। The concept of joint forest management involve, काफी अच्छा क्वेश्चन है। Joints, joint forest management involve होता है। The concept of joint forest management, concept of joint forest management involve work in close association with the local communities for protecting and managing forest on mutual benefits, Conservation of forest and agricultural land by the NGOs, conservation of forest and agricultural land by the state government, conservation of forest and agricultural land by the local communities. उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि ये जो एनजीओ, ये जो आपके जीएफएम हैं, जो आपके जेएफएम हैं, joint forest, forest management involves work in close association with the local communities for protecting and managing forest on mutual benefits. ये क्या करते हैं, ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट जो होते हैं वहां की लोकल कम्युनिटीज के एसोसिएशन से काम करते हैं और फॉरेस्ट का मैनेजमेंट और उनको, उनका प्रोटेक्शन इनके म्यूचुअल बेनिफिट से देखते हैं। तो कॉन्सेप्ट इनका क्या है, जे एफ एम का, ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट का। तो आप बताएंगे सर ये लोकल कम्युनिटीज के साथ मिलकर के जंगल की देखभाल करवाते हैं और उसका जो म्यूचुअल बेनिफिट्स होता है वो लेते रहते हैं। ये इनका क्या है, इनका कॉन्सेप्ट है ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट का। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को क्लियर होना चाहिए और नेवर बी फॉरगेटेड, और कभी भी भूलना नहीं। मैच द फॉलोइंग कॉलम्स, निम्न कॉलम्स को मैच करें। आशा करते हैं कि बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे जी। इनको मैच करें और उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे जी। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। बताने की कोशिश करिएगा और आप में से लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। पेपर, लेदर, टेक्सटाइल, रबर, ये कहां यूज होता है? म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट में, इंडस्ट्रियल सॉलिड वेस्ट में, हॉस्पिटल सॉलिड वेस्ट में। स्क्रैप्स, फ्लाई ऐश कहां यूज होता है? Hazardous waste containing disinfectants and other chemicals, इसको देखते ही आप समझ गए सर जी इसका सही होगा हॉस्पिटल सॉलिड वेस्ट। इसे हॉस्पिटल सॉलिड वेस्ट में यूज करते हैं। मतलब आपका हो गया सी का थ्री। स्क्रैप फ्लाई ऐश में स्क्रैप्स और fly ash industrial solid waste में आते हैं। पेपर, लेदर, टेक्सटाइल ये सब आपको कहां मिलने, मिलेंगे? म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट की कैटेगरी में आते हैं। ये आपको सॉलिड वेस्ट, ये वेस्ट हैं solid waste, hospital solid waste, industrial solid waste और म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट में आपको क्या-क्या मिल सकते हैं उनका नाम याद रखना है क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा one two three, one two three is the right answer. तो थर्टी वन में पेपर, लेदर, टेक्सटाइल, रबर ये सब किसमें आते हैं? म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट में आते हैं।
Ontogeny recapitulates phylogeny is narrated in which of the evidence for organic evolution. ये किस ऑर्गेनिक एवोल्यूशन के लिए ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट फाइलोजेनी का वर्णन किया गया है? ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट्स फाइलोजेनी में किसका वर्णन किया गया है? पहला कॉन्टोलॉजिकल एविडेंस का, फिजियोलॉजिकल एविडेंस का, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस का या एनाटॉमिकल एविडेंस का। उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। फाइलोजेनी रिकैपिचुलेट्स ऑन्टोजेनी में एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस का वर्णन किया गया है। किसका? एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस का वर्णन किया गया है और उम्मीद करते हैं लगभग आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस किसकी बात की गई है? एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस की बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 आपकी स्क्रीन पर। Which one provide correct sequence of events in origin of species according to Darwinism? Darwinism के अकॉर्डिंग आप लोगों ने इस प्रश्न को देख लिया है और आशा करते हैं कि इसका बेस्ट आंसर करेंगे। आपको इतना भी इस प्रश्न में याद आ रहा होगा। Which one provides correct sequence of the events in origin of species according to Darwinism? Darwinism के अकॉर्डिंग कौन सा करेक्ट है? तो आपने कल सीखा था ना, पहले ओवर प्रोडक्शन होता है, फिर स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस होता है, फिर सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट होता है, फिर वेरिएशन एंड देयर इनहेरिटेंस होता है, फिर ओरिजिन ऑफ स्पीसीज होती है, फिर नेचुरल सिलेक्शन होता है। कल का पॉइंट आपको याद है ना, सबसे पहले कौन आएगा? स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, 4 सबसे पहले आएगा स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, उसके बाद आना चाहिए वेरिएशन एंड देयर इनहेरिटेंस, फिर सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, फिर नेचुरल सिलेक्शन। जो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट होगा उसी का नेचुरल सिलेक्शन होगा। 3 के बाद 1। शुरुआत किससे होगी? 4 से। शुरुआत किससे होगी? 4 से। 4 2 3 1। जी याद रखना है, भूलना नहीं है, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। The earliest organisms that appeared on the earth were non-green and presumably anaerobes. कह रहे हैं कि जो अर्लियर ऑर्गेनिज्म थे, जो अपीयर्ड हुए अर्थ पर, वो नॉन ग्रीन थे एंड प्रिजम्बली एनारोब्स थे। प्रिजम्बली क्या थे? एनारोब्स थे। जी सही है। The first autotrophs organism were chemoautotrophs that never released oxygen. कह रहे हैं कि जो फर्स्ट ऑटोट्रॉफ्स ऑर्गेनिज्म थे वो कीमो ऑटोट्रॉफ्स थे। बिल्कुल सही है, ये भी थे कि पहले जो ऑर्गेनिज्म थे वो कीमो ऑटोट्रॉफ्स थे, ये ऑक्सीजन रिलीज नहीं कर पाते थे, नहीं किए थे। इसका सही आंसर हो जाएगा, ये भी सही हो जाएगा और ये भी सही हो जाएगा। दोनों तथ्य को अच्छे से अपने पास रखिए संभाल कर। जी और इंपॉर्टेंट हैं ये सब क्वेश्चन एग्जाम में अकेले परेशान करते हैं। The earliest organism that appeared on the earth were non-green and presumably anaerobes. The first autotrophs organism were chemoautotrophs. पहले जो ऑटोट्रॉफ्स थे वो कीमो ऑटोट्रॉफ्स थे। एक स्टेटमेंट आपके सामने दिया है जी, काफी अच्छा है। Population of a species inhabiting different geographical areas are in a continuous process of adaptation to their surrounding environments and this lead to the environment of evolution of species. कह रहे हैं कि population of species inhabiting different geographical areas are in a continuous process of adaptation to their surroundings environment and this lead to the evolution of species. Geographical barriers obstruct interbreeding of population of a species leading to reproductive isolation and evolution of new species. आप बताएंगे सर, इसमें आप देखेंगे तो आपको क्या मिल रहा है? कह रहे हैं कि पॉपुलेशन ऑफ स्पीसीज, एक पॉपुलेशन की स्पीसीज है जो डिफरेंट जियोग्राफिकल एरियाज पर है, मतलब एक ही पॉपुलेशन की स्पीसीज हैं, ये डिफरेंट जियोग्राफिकल एरियाज पर हैं। In continuous process of adaptation, और ये कंटिन्यूअस प्रोसेस ऑफ एडॉप्टेशन ले रहे हैं their surrounding environments and this leads to the evolution, और इन्होंने एवोल्यूशन स्पीसीज की बात की। हाँ, ऐसा ही हुआ है। Geographical barriers obstruct interbreeding of population of species leading to reproductive isolation. आप बताएंगे ये भी सही है जी। इसी की वजह से क्या हुआ, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आया और नई स्पीसीज की ओरिजिन हुई। मतलब आप बताएंगे इसका एस भी सही है, स्टेटमेंट भी सही है और इसका रीजन भी सही है। स्टेटमेंट भी करेक्ट है, रीजन भी करेक्ट है, but R is a correct explanation to S. ये आर जो है इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, आर जो है इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। It shows about correct explanation of this. और उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि यही बताता है कि जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, जियोग्राफिकल आइसोलेशन के बारे में यही बात करता है। The oldest fossil record from India is of a blue green alga which is 3.2 billion years old. It is. करें कि अगर ओल्डेस्ट फॉसिल रिकॉर्ड देखें, द ओल्डेस्ट फॉसिल रिकॉर्ड्स देखें from India is of blue green alga is 3.2 billion years old. It is. ये कौन था? Archaeopteryx, stromatolites, Chlamydomonas, Archaeospheroids. This is the right answer. ये आर्कियोस्फेरॉइड्स था। The oldest fossil record from India is of a blue green alga. एक ब्लू ग्रीन एल्गा था जो 3.2 बिलियन ईयर्स ओल्ड था। It was आर्कियोस्फेरॉइड्स।
ये कौन है? ये आर्कियोस्फेरॉइड्स है। ये कौन है? इसे आर्कियोस्फेरॉइड्स के नाम से जानते हैं। This is known as archaeospheroids. इसका सही आंसर होगा archaeospheroid is the right answer. कोई धोखे से आर्कियोप्टेरिक्स ना टिक कर देगा। Archaeospheroid is the right answer. Consider the following statements about food web. आपके सामने फूड वेब के बारे में कुछ जो है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स दिए हैं जी। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स दिए हैं। One organism can occupy more than one trophic level. The flow of energy is very difficult to calculate. Instead of a straight line, it is a series of branching lines. Which of the statement is correct? आप बताएंगे सर फूड वेब में क्या होता है? फूड वेब में one organism can occupy more than one trophic level, बिल्कुल सही है। Flow of energy is very difficult to calculate, बिल्कुल सही है। Instead of straight line, a series of branching lines, इसके अलावा सीरीज ऑफ ब्रांचिंग लाइन की बात होती है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर। डन टू ऑल, बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर, ये सभी लोगों का करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 आपकी स्क्रीन पर। A crocodile had just eaten a lamb. एक क्रोकोडाइल ने, एक मगरमच्छ अभी एक मेमने को खा ही रहा था कि एक बाज ने मगरमच्छ को देखा। When a hawk saw the crocodile, attacked it and consumed it. उस पर हमला किया और उसे खा गया। बाज पारिस्थितिकी दृष्टि से है। जी, आपके सामने एक प्रश्न है कि a crocodile had just eaten a lamb. When a hawk saw the crocodile, attacked it and consumed it. The hawk is ecological term. एक मगरमच्छ अभी एक मेमने को खा ही रहा था कि एक बाज ने मगरमच्छ को देखा, उस पर हमला किया और उसे खा गया। बाज पारिस्थितिकी दृष्टि से है। ये कौन है जी? अगर आपसे पूछा जाए हॉक क्या है, हॉक प्रोड्यूसर है। ये जो हॉक है ये कौन है? ये प्रोड्यूसर है। आ प्राइमरी कंज्यूमर है, सेकेंडरी कंज्यूमर है या टर्सरी कंज्यूमर है? ये बाज कौन है? तो आप बताएंगे बाज जो है टर्शरी कंज्यूमर है जी। लैम्ब ईटिंग, लैम्ब सेकेंडरी है, ये टर्शरी कंज्यूमर है। This is tertiary consumer. क्या है? टर्शरी कंज्यूमर है। और उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, टर्शरी कंज्यूमर।
Assertion, tropical rain forest are disappearing fast from developing countries such as India. कह रहे हैं कि भारत जैसी कंट्री से ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट डिसअपियर हो रहे हैं, धीरे-धीरे कम हो रहे हैं। No value is attached to these forest because these are poor in biodiversity. कह रहे हैं कि no value is attached to these forest, कोई वैल्यू इससे अटैच नहीं है because these are poor in biodiversity, क्योंकि ये पुअर हैं बायोडाइवर्सिटी में। तो आप बताएँगे कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट ये सही है और इसका सही आंसर हो जाएगा बोथ। असर्शन और रीजन करेक्ट है, लेकिन रीजन जो है is not correct explanation of assertion. ये करेक्ट रीजन नहीं है कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है इसलिए ये कम हो रहे हैं जी, तेजी से घट रहे हैं। 40 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, लास्ट क्वेश्चन है सेशन का। The impact of loss of biodiversity may lead to, कह रहे हैं कि the impact of, the impact of loss of biodiversity may lead to, अगर हम बात करें इंपैक्ट क्या है लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी का, lowered resistance to environmental perturbation, decrease in plant production, increase variability in ecosystem process like water use, pest, disease cycle, plants productivity, increase in plant production. Choose the correct option. Loss of biodiversity का इंपैक्ट क्या हो सकता है? अगर बायोडाइवर्सिटी खत्म हुई, बायोडाइवर्सिटी लॉस हुई तो क्या होगा? लोअर रेजिस्टेंस होगा to environment, decrease in plant production, biodiversity कम होगी तो प्रोडक्शन कम होगा, ये भी सही है। लोअर रेजिस्टेंस हो जाएगा एनवायरमेंटल पर्टर्बेशन का, increase variability in ecosystem process like water use, pest, disease cycle, plants productivity, ये भी क्या हो जाएँगे, ये भी इंक्रीज कर जाएँगे। Increase in plant production, increase in plant production, plant production increase कर जाएगा, ये कहां से आ गया? चूज द करेक्ट ऑप्शन, ये तीन, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड करेक्ट जी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड करेक्ट, ये तीनों पॉइंट्स इसके करेक्ट हैं, 1, 2 एंड 3 जी। तो इस हिसाब से आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1, 2 एंड 3। तो दोस्तों ये थे इकोलॉजी के अच्छे वाले क्वेश्चन जो आपके कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग चलते हैं। और आप में से जो लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं और जो है प्रैक्टिस के लिए जिनका सिलेबस कंप्लीट हो गया है, जो लोग बिहार का एग्जाम दे रहे हैं या छत्तीसगढ़ का दे रहे हैं या अदर स्टेट के एग्जाम को फोकस कर रहे हैं, वो सभी लोग अपने प्रैक्टिस सेशन के लिए ज्वाइन श्योर टेस्ट सीरीज लिख करके इस नंबर पे व्हाट्सएप करें और बैच से जुड़ें और हर रोज एक टेस्ट सीरीज की बेहतरीन तरीके से प्रैक्टिस करें। आज के लिए इतना। एरिस्टोटल लैडर नेचर को याद रखिएगा, जिनको जिनको याद रहेगा वही लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, कॉपी देख करके कोई कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं करेगा। और उम्मीद करते हैं कि इतनी बातें आप सभी लोगों की बाखूबी तैयार रहेंगी। आज के लिए इतना, मिलते हैं आपसे कल सुबह साढ़े दस बजे आपकी क्लास में। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।